दोस्तों Google Play Store पर Play Protect के बावजुद ऐसे कई एप्स हैं जो आपके फोन की स्पाइक करते हैं पब्लिशर्स कई तरह के एप्स अलग अलग नाम से Google Play Store पर अपलोड करते हैं हाला कि Google समय समय पर एप्स हटाता भी है लेकिन डेवलपर्स और पब्लिशर्स अपने एप्स को अलग अलग नाम से कई नई तरीके ढून कर इसे Google Play Store पर अपलोड करते हैं Google Play Store के अलावा कई ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां Android एप्स डाउनलोड के लिए उपलप्त होते हैं इसका फाइदा उठा कर हैकर्स यूजर्स के WhatsApp और स्मार्टफोन को टार्गेट करते हैं अगर आप WhatsApp यूजर्स करते हैं तो जाहिर है इसके चैट्स अपक्लिप प्राइविट होते हैं और इसे आप किसी किससा शेर करना नहीं चाहेंगे लेकिन कई तरह के एप्स हैं जो WhatsApp को एक तरह से स्पाय कर रहे होते हैं हमने कई यूजर्स के स्मार्टफोन में WhatsApp के अलावा WhatsApp के कई सपोर्टिंग एप्स देखे हैं प्ले स्टोर पर आप WhatsApp लिखकर सर्च करेंगे तो पहले और दूसरे नमबर पर ओफिशल WhatsApp दिखेंगे लेकिन इसके बाद एक लंबी रिस्टोर की जो WhatsApp से जुड़े होते हैं और इन में से ज्यादा तर आपके WhatsApp अकाउंट के लिए बेहाधानी का रखें WhatsApp प्लस, WhatsApp गोल्ड ये ऐसे अप्स हैं दोस्तो जो अभी कई वेबसाइट से डाउनलोड किये जा सकते हैं ये अप फरसी हैं और इन्हें जैसे ही आप एकसेस देते हैं ये आपके स्मार्टफोन का स्पाई करना शुरू कर देते हैं और खास कर आपके WhatsApp से जोड़े डेटा कलेक करते हैं कुछ अपस ये दावा करते हैं कि वो ऑनलाइन होते हुए भी आपको आफलाइन दिखाएंगे कुछ ऐसे भी अपस हैं जो ये दावा करते हैं कि एक नंबर से आप दो WhatsApp पकाउंट चला सकते हैं इसी तरह WhatsApp Auto Replace, Search Friend on WhatsApp, WhatsApp Message Scheduler और WhatsApp Planner Apps हैं आप इस तरह के WhatsApp से जोड़े Apps कबता ही डाउनलोट ना कहें क्योंकि कंपनी यही सला देती है कि WhatsApp के तरफ से नॉर्मल यूजर्स के लिए WhatsApp एप है और बिजनेस यूजर्स के लिए WhatsApp बिजनेस इसके अलावा किसी भी तरह के WhatsApp से जुड़े Apps आपके स्मार्टपोन और WhatsApp के लिए नुकसान दे हो सकते हैं उमीद है आपको यह जानकर पसंद आई होगी हमारे साथ पाने रहने के लिए आप सभी कत दहें दिल से धन्यवाद क्योंकि आप है तो हम है